हेलो क्लास टेंथ, आज हम chapter number seven coordinate geometry का पार्ट नंबर फाइव करेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Section Formula. लास्ट पार्ट में हमने डिस्टेंस फॉर्मूला के बारे में पढ़ा था, आज हम पढ़ेंगे Section Formula. Section Formula क्या है? सपोज करो आपको एक पॉइंट दे रखा है ए, उसके कुछ ना कुछ coordinates है, वो हमने मान लिए एक्स वन वाई वन। ऐसे ही कोई पॉइंट है बी, उसके भी कुछ ना कुछ coordinates है x two and y two, ठीक है। अब इन दोनों पॉइंट्स को हमने मिलाया तो एक लाइन सेगमेंट बनेगा। इस लाइन सेगमेंट को सपोज करो कोई पॉइंट है P, उस P के coordinates है x कोमा y, ठीक है। दो पॉइंट्स थे A and B, A के coordinates थे x one comma y one, B के coordinates है x two comma y two, and P कोई पॉइंट है third point x comma y, उसके coordinates है। P जो पॉइंट है वो लाइन सेगमेंट ए बी को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है, एक पार्ट ये और एक ये, दो पार्ट में डिवाइड कर रहा है मीन्स दो ratio में डिवाइड कर रहा है। तो वो ratio हम मान लेते हैं M one ratio M two. P A B को M one ratio M two में डिवाइड कर रहा है। तो अब ये जो P के जो coordinates है x and y, तो x की जो वैल्यू आएगी वो कैसे आएगी, x is equal to कैसे आएगी, देखो m1 की x2 से मल्टीप्लाई प्लस में m2 की x1 से मल्टीप्लाई, m1 की x2 से मल्टीप्लाई प्लस में m2 की x1 से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड बाई दोनों ratio का सम, यानी m1 plus m2, m1 plus m2। तो आपकी यहाँ से x की वैल्यू आएगी। और y की वैल्यू अगर निकालनी हो तो वो क्या होएगी, m2 की तो y1 से मल्टीप्लाई और m1 की y2 से multiply, m1 into y two plus m two into y one divide में दोनों ratio का सम, यानी कि m one plus m two. तो ये आपका क्या है, इसको बोलते हैं हम Section Formula, ठीक है। इस Section Formula के बेस पे अब हम एक दो एग्जाम्पल करते हैं। सबसे पहले हम करें example number six. Example number six में क्या है, आपको coordinates फाइंड करने हैं। दो पॉइंट दे रखे हैं, हम मान लेते हैं एक पॉइंट जो है फोर कोमा माइनस थ्री, इसको हम ए मान लेते हैं, और एट कोमा फाइव को हम बी मान लेते हैं। दो पॉइंट्स दे रखे हैं, ठीक है। तो ये ए ये बी, ठीक है, इन दोनों को मिलाया तो तीसरा कोई पॉइंट है P जिसके coordinates हमको निकालने हैं। P A और B को थ्री ratio वन में डिवाइड कर रहा है, ठीक है। P कोई थर्ड पॉइंट है जो लाइन सेगमेंट ए बी को थ्री ratio वन में डिवाइड कर रहा है, तो आपको ये x और y की वैल्यू बतानी है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, इस A के साथ देखो क्या है, x one y one, B के साथ एक्स टू वाई टू, और ये आपकी एक्स वाई और ये एम वन एम टू, सभी वैल्यूज लिख लेते हैं। याद रखना हमेशा सभी वैल्यूज लिख लो ताकि वो उस फॉर्मूले में रखोगे आप तो कोई भी गलती नहीं होगी। एक्स वन की वैल्यू क्या है फोर, एक्स टू की वैल्यू क्या है एट, वाई वन की value minus three and Y two की वैल्यू फाइव, एम वन की वैल्यू थ्री, एम टू की वैल्यू वन, ठीक है। अब आपको एक्स वाई की वैल्यू निकालनी है। एक्स की वैल्यू कैसे आती है देखो, M one into X two, M one into X two, eight की वन से मल्टीप्लाई कितना आएगा एट प्लस में M two X one, M two, ठीक है, M one X two, M one की वैल्यू है थ्री, एक्स टू की वैल्यू है एट, एट इंटू थ्री कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर। उसके बाद M two X one, M two X one, four की वन से कितना फोर, डिवाइड में दोनों ratio का sum M one plus M two यानी कि थ्री प्लस वन कितना फोर, ऊपर आ गया ट्वेंटी एट नीचे फोर कितना आएगा सेवन। तो x की वैल्यू तो आ गई सेवन, किसमें P के अंदर जो x है उसकी वैल्यू तो आ गई सेवन, y की वैल्यू और निकालनी है। Y किसके इक्वल होगा M one Y two, M one और Y two, M one Y two की मल्टीप्लाई कितना फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन। उसके बाद M two Y one, M two की वैल्यू वन, वाई वन की value minus three, minus three की जब वन से मल्टीप्लाई होगी तो कितना आएगा माइनस थ्री, डिवाइड बाई दोनों ratio का sum M one plus M two यानी फोर, तो fifteen minus three twelve, twelve upon four कितना थ्री, तो y की वैल्यू कितनी आ गई थ्री। ये आपके coordinates आ गए, ठीक है। जो P point था उसके लिए coordinates आपके क्या आ गए सेवन कोमा थ्री। अब एग्जाम्पल नंबर सेवन करते हैं। एग्जाम्पल नंबर सेवन में आपको Section Formula में क्या है, coordinates दे रखे हैं पॉइंट्स के, ठीक है, और जो पॉइंट डिवाइड कर रहा है उसके भी coordinates given है बट ratio given नहीं है, तो ratio ही फाइंड करने आपने। एग्जाम्पल नंबर सेवन में क्या है, एक पॉइंट है ए, जिसके coordinates है six comma minus six comma ten and एक पॉइंट है बी जिसके coordinates है थ्री कॉमा माइनस एट ठीक है। बीच में कोई पॉइंट है पी, इन दोनों पॉइंट्स के बीच में कोई पॉइंट है पी, सपोज करो यहाँ है पी, पी के coordinates आपको given है कितने, माइनस फोर कोमा सिक्स, ये आपको given है। कह रहा है कि पी जो पॉइंट है ए बी लाइन सेगमेंट को किस ratio में डिवाइड कर रहा है। Ratio हमको नहीं पता, हम मान लेंगे m one ratio m two. तो सॉल्यूशन में क्या लिखोगे, let the ratio is equal to m one ratio m two. अब Section Formula जो हमारा था वो क्या था कि x is equal to m one x two plus m two x one divide by m one plus m two and y is equal to m one y two plus m two y one divide by m one plus m two. ये हमारा Section Formula था। तो पहले हम देख लेते हैं हमारे पास किस किस की वैल्यूज है इन फॉर्मूले के हिसाब से। X की वैल्यू कितनी है, ये x है आपका, ये y है, x one y one, x two y two, x and y, m one and m two. X की वैल्यू कितनी है माइनस फोर, वाई की वैल्यू है सिक्स, एक्स वन की वैल्यू है माइनस सिक्स, एक्स टू की वैल्यू है थ्री, वाई वन की वैल्यू है टेन एंड वाई टू की वैल्यू है माइनस एट। ये सभी वैल्यूज है हम इस फॉर्मूले में रखेंगे। देखो यहाँ से x की वैल्यू कितनी है माइनस फोर, तो minus four is equal to m one x two, m one की वैल्यू तो हमारे पास है नहीं, एक्स टू की वैल्यू है थ्री, तो ये कितना हो जाएगा थ्री एम वन प्लस में m two x one, m two की वैल्यू हमारे पास नहीं है, ठीक है, एक्स वन की वैल्यू कितनी है माइनस सिक्स, तो माइनस सिक्स की जब आप एम टू से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा minus six m two, divide में दोनों ratio का सम यानी m one plus m two, ठीक है। हमको ratio फाइंड करना है तो हम इस पार्ट को सोल्व नहीं करेंगे, ठीक है, यहीं से हमारा ratio आ जाएगा। देखो ये m one plus m two जो है यहाँ डिवाइड में है, इधर जाएगा तो मल्टीप्लाई में माइनस फोर की जब आप m one plus m two से मल्टीप्लाई करोगे और इज इक्वल टू में क्या है three m one minus six m two, कितना आएगा देखो minus four m one minus four m two is equal to three m one minus six m two. अब एम वन वाली टर्म्स एक तरफ और एम टू वाली एक तरफ, तो कितना होगा minus four m one minus three m one, ये प्लस का माइनस प्लस का थ्री एम वन इधर आकर माइनस का three m one is equal to में minus six m two and ये माइनस की टर्म्स उधर जाके प्लस का फोर एम टू, ये कितना हो गया minus seven m one is equal to minus two m two, ठीक है। अब माइनस से तो माइनस कैंसिल आउट हो गया, ये एम टू इधर डिवाइड में आएगा एम वन के, is equal to, और जो ये टू है इसके डिवाइड में आएगा सेवन। तो यहाँ से ratio आपका क्या आया, M one ratio M two क्या आ जाएगा, टू ratio सेवन। तो ये आपका क्या आ गया सॉल्यूशन, ठीक है। अब अगर आपको डाउट भी है तो आप इस फॉर्मूला में x की वैल्यू फाइंड कर सकते हो। अगर आपके पास m one m two की वैल्यू है, m one m two की वैल्यू आपके पास आ चुकी है, x one x two की वैल्यू भी आपके पास ऑलरेडी थी, तो आप इसको सोल्व करोगे तो आपके पास x की वैल्यू माइनस फोर ही आएगी। इस तरीके से आप वेरीफाई भी कर सकते हो। और अगर आपको लगे कि मेरा ratio गलत आया कि सही आया, तो आप इसमें वैल्यूज रख के देख लो वाई वन वाई टू की और वाई की, तो भी आपका आंसर यही आएगा टू ratio सेवन। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी आपको मिल सकते हैं एग्जाम में। उसके बाद किस किस टाइप के मिलेंगे, जैसे एग्जाम्पल नंबर एट है, इसमें आपको ट्राई सेक्शन के बारे में बात की है। जैसे कि कोई लाइन है, ठीक है, ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है बी, तो कोई दो पॉइंट है पी एंड क्यू, ठीक है, इन सभी के कुछ ना कुछ coordinates तो होंगे, एक्स और वाई की वैल्यूज होंगे सबके लिए। तो पी और क्यू अब क्या कर रहे हैं, ट्राइसेक्ट कर रहे हैं। देखो बाइसेक्ट का मतलब होता है दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करना, ट्राइसेक्ट का मतलब होता है तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड करना, means one ratio one ratio one, तीनों साइज ये इक्वल है, ठीक है। अब आपको ए के दे रखे हैं coordinates, ठीक है, और बी के दे रखे हैं। तो मान लो अब आपसे पूछे कि भाई पी के coordinates क्या होंगे, तो एक बार ध्यान से देखो, पी जो पॉइंट है वो क्या कर रहा है, इस ए बी लाइन सेगमेंट को दो पार्ट में डिवाइड कर रहा है पी, ठीक है। पी तो यहाँ से डिवाइड कर रहा है, देखो क्यू को एक बार हटा लेते हैं। अब पी देखो दो पार्ट में डिवाइड कर रहा है, एक इस तरफ और दो ये एक इस तरफ, ठीक है। तो पी के लिए ratio क्या होंगे, इधर तो होगा वन और इधर कितना होगा ये पूरा, यानी कि टू। तो P के लिए P point के जब आप coordinates निकालोगे तो m1 की वैल्यू क्या आएगी वन एंड m2 की वैल्यू क्या आएगी टू, ठीक है। P के coordinates वहां से आएंगे, बाकी x one y one x two y two तो आपके फिक्स है। ratio आपका चेंज हो गया, P के लिए आपका आएगा m1 की वैल्यू वन, m2 की वैल्यू टू। अब Q point यहाँ पर था आपका, ठीक है। अब Q के लिए अगर बात करें तो की Q जो है वो भी लाइन सेगमेंट ए बी को दो पार्ट में डिवाइड कर रहा है, एक इस तरफ और एक इस तरफ, ठीक है। तो Q के लिए ratio क्या हो जाएगा, अब की बार इधर तो होगा वन, ठीक है, और इधर कितना हो जाएगा टू। तो Q के लिए ratio आपका क्या हो गया टू ratio वन, ठीक है, m one की वैल्यू टू, एम टू की वैल्यू वन। तो यहाँ से आपके Q के भी coordinates आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद एग्जाम्पल नंबर नाइन है, उसमें कह रहा है कि find the ratio in which the y axis divide the line segment joining the points this and this ठीक है। दो पॉइंट दे रखे हैं, उन दोनों पॉइंट्स को वाई एक्सिस डिवाइड कर रहा है, ठीक है। अगर वाई एक्सिस डिवाइड कर रहा है तो जो भी coordinates आएँगे आपके यहाँ पे, जैसे कोई भी coordinates आएँगे तो वाई एक्सिस डिवाइड कर रहा है तो एक्स की वैल्यू कितनी होगी, क्योंकि वाई एक्सिस के ऊपर एक्स की वैल्यू हमेशा जीरो होती है और एक्स एक्सिस के ऊपर वाई की वैल्यू हमेशा जीरो होती है। तो आपको करना क्या है, आपको ratio पूछ रहा है कि क्या ratio है, आप कुछ भी ratio मान लीजिए, M one ratio M two मान लीजिए, और इजी मेथड के लिए बुक में आपको के ratio वन दे रखा है। अब ये के ratio वन क्या है, डाउट होगा आपको, के ratio वन मान लिया कि भाई ratio हमको नहीं पता, हमने मान लिया के ratio वन में डिवाइड कर रहा है, तो यहाँ पे के की वैल्यू कुछ भी आएगी जब आप सोल्व करोगे। देखो एम वन की वैल्यू के, एम टू की वैल्यू वन, ठीक है। अब सपोज करो सोल्व करने के बाद के की वैल्यू आपकी आ गई टू बाई सेवन, ठीक है, और ratio का ratio वन का वन, तो ये आपका आंसर नहीं होगा, आंसर आपका होगा टू ratio सेवन। ये जो सेवन इधर है ना, इधर चला जाएगा, तो आंसर आपका आएगा टू ratio सेवन, ठीक है। क्या किया मैंने, वाई एक्सिस डिवाइड कर रहा था, ठीक है, किस ratio में डिवाइड कर रहा था नहीं पता, तो हमने मान लिया कि ratio है के ratio वन, ठीक है। Section Formula में जब आप सभी वैल्यूज रखोगे x की, एम वन की, एम टू की, ठीक है, एक्स वन एक्स टू की, सभी वैल्यूज रखोगे तो आपके पास सोल्व करने के बाद k की वैल्यू आएगी। k की वैल्यू कुछ भी आए आपने सिंपल यहाँ रखनी है। अगर फ्रैक्शन में आएगी तो इस तरीके से चेंज हो जाएगी, नहीं तो सपोज करो k की वैल्यू टू आ गई तो ratio आपका हो जाएगा टू ratio वन, सिंपल। अब ये वाई एक्सिस डिवाइड कर रहा था, ठीक है, तो वाई एक्सिस डिवाइड कर रहा था तो आपको करना क्या है, जब आप ये x की वैल्यू निकालोगे ना, जब आप x की वैल्यू निकालोगे उसको सिंपल इक्वल टू जीरो कर देना, क्योंकि x आपका जीरो होगा, क्योंकि y axis पे x की वैल्यू जीरो होती है। तो आप ये सोल्व करने की ज़रूरत ही नहीं है आपको। इस टाइप का क्वेश्चन आ जाए ना कि भाई y axis divide कर रहा है या x axis divide कर रहा है, तो x axis में हम y की जो वैल्यू आएगी उसको इक्वल टू जीरो रखेंगे, और अगर y axis divide कर रहा है तो x की वैल्यू को हम इक्वल टू जीरो रखेंगे। वहाँ से हमारी k की वैल्यू आएगी, k की वैल्यू आने के बाद क्या होगा, हमारे पास ratio आ जाएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को ध्यान से करना इंपॉर्टेंट भी है, नेक्स्ट पार्ट में हम इसको सोल्व भी कराएंगे। अच्छा, टेंथ जो क्वेश्चन है इसमें आपको पैरेललोग्राम है, ये भी हम नेक्स्ट पार्ट में ज़रूर सोल्व करेंगे। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। अब आपको करना क्या है, जो एक्सरसाइज 7.2 है, एक्सरसाइज 7.2 के कुछ पार्ट्स आपको सोल्व करने हैं, ट्राई करने हैं, कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। Thank you.